वन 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 जल्दी उड़ाते ले चलो बस अड्डा।
भैया मैं तो कहता हूँ सत्तर से नीचे मत लगाना।
हनुमान गियर ला दो।
<laughs> एयरप्लेन मोड ला लो मैं।
तेरे बिना मन परदेसा में मुश्किल होई रे अकेले न।
कैसे हो भाई सारे, करता हूं आपका बहुत बहुत स्वागत अपने नए ब्लॉग में। तारीख तो आज भाई आज सेम ही है, पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस। जब भी कल आपने व्लॉग देखा था वो भी पंद्रह तारीख को स्टार्ट किया था और पंद्रह को ही उसका एंड हुआ था। तो भाई आज मैं निकला हूँ शाम को सात बजे काम पे। तो मेरी जो बुकिंग है एक रात को तीन बजे का पिकअप है मेरे पास सरिता विहार से एयरपोर्ट के लिए। तो तीन बजे जाने से बजाय दो बजे जाने की बजाय मैं निकल गया हूँ सात बजे ही। तो आज रात में देखते हैं कितना काम होता है, दो बजे तक रात के कितनी बुकिंग आती, करूँगा आपको अपडेट। और तीन बजे पिकअप करके एयरपोर्ट छोड़ के फिर उसके बाद एक बुकिंग का टाइम रहेगा, क्योंकि मेरा पिकअप है सात बजे सुबह मथुरा वृंदावन के लिए दो दिन का। तो आज रात के व्लॉग में आपको देखेंगे भाई कितना काम हो पाएगा और कितनी बुकिंग आएंगी, करता रहूँगा आपको अपडेट। तो बने रहना भाई इस व्लॉग में भी लास्ट तक, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल में कर देना सब्सक्राइब। तो भाई मेरी आज की पहली ड्यूटी आ गई है रंजीत नगर से पंजाबी बाग के लिए। तो मैं बस पिकअप पे पहुंचने ही वाला हूँ। नौ बज के चालीस मिनट हो गए हैं। नौ बजे मैंने डिवाइस ऑन किया था, सात बजे सी एन जी फिल कराने के बाद सात बजे भाई सात बजे पाँच मैंने न्यू नहीं चालू करा। आगे ट्रैफिक का बहुत बुरा हाल रहा है भाई, तो इस वजह से मैं नौ बजे ही डिवाइस स्टार्ट किया था। तो इससे पहले एक बुकिंग और आई थी मगर वो कैंसिल हो गई भाई सवारी की तरफ से ही। तो उस पाँच छः भाई यह ड्यूटी आई है नौ बज के चालीस मिनट पे, और मैं बस पहुंच भी गया हूं पिकअप लोकेशन के आसपास। तो भाई पिक करते हैं और छोड़ते हैं पैसेंजर को। पाँच छः किलोमीटर का ही ड्रॉप है इनका थे, तो भाई न छोड़ दे पीछे, फिर से करेंगे बुकिंग का वेट। और अब डिवाइस बंद करना नहीं है भाई, जो भी बुकिंग आएगी वो करनी है। और रात को ढाई बजे मेरा पिकअप है ही सरिता विहार से, जैसा मैं आपको भाई बता चुका हूँ। तो चलो भाई पहले तो पिकअप लोकेशन पे पहुँचता हूँ और फिर करते हैं पैसेंजर को ड्रॉप उनकी लोकेशन पे।
भैया वन एट डबल जीरो।
तेरे पास चाबी है चश्मा।
तुम कंफर्टेबली बैठो। हाँ ठीक है। मुझे तुम्हें पीछे बैठना चाहिए था।
हाँ इसको उठाइए। हाँ हाँ बस काउंटिंग कर लेना, एक आधा रह जाए कहीं, बहुत बैठे थे अंदर। हाँ कहीं कोई एक आधा कोई भूल जाओ। तो भाई इस बुकिंग का हो गया है एंड, और बिल बना है दो सौ तिरासी रुपये का। इसमें करीब पाँच छः से छः किलोमीटर की राइड थी। ड्रॉप कर दिया है पैसेंजर को, और अभी निकलता हूँ यहाँ से, क्योंकि भाई यहाँ तो बहुत बुरा हाल रहने वाला है।
क्योंकि सैटरडे नाइट है यहाँ, तो सैटरडे को तो यहाँ पे भाई बहुत बुरा हाल रहता है भाई। शनिवार की रात पे तो क्लब रोड पंजाबी बाग में बहुत ज़बरदस्त रश रहता है, तो उनको ड्रॉप करके मैं आ गया हूँ आगे की तरफ। और अभी देखते हैं कितनी देर में बुकिंग आएगी। भाई दस बज के बीस मिनट हो चुके हैं, नौ बज के चालीस मिनट पे बुकिंग मेरे पास आई थी, तो चालीस मिनट में पिकअप भी हो गया, ड्रॉप भी हो गया और टू एटी थ्री का इसमें बिल बना। तो चलो भाई करते हैं अगली बुकिंग का वेट, बने रहना इसी तरह से पूरे व्लॉग में लास्ट तक, और देखते हैं रात के दो बजे तक और कौन कौन सी बुकिंग आती है, आती भी है या नहीं आती। ढाई बजे तो सरिता विहार पहुंचना ही है। तो भाई एक छोटी सी बुकिंग और आ गई है पश्चिम विहार से पंजाबी बाग के लिए ही। जहां मैं खड़ा हुआ था वहां से सिर्फ दो से तीन मिनट का टाइम शो कर रहा है पिकअप के लिए, और पंजाबी बाग में ही ड्रॉप करना है। तो देखते हैं भाई कहाँ जाएंगे पैसेंजर। है तो ये छोटी सी ड्यूटी, तो करते हैं भाई इनका भी पिक एंड ड्रॉप। कहाँ जाना है?
हमने जाना है क्लब क्लब रोड।
मुंह अंदर का वो ना
ए, रुक जाओ यार, बैठ,
ए पीछे जाओ,
यार ये मार रहे हैं पीछे गंदे बच्चे।
आराम से बैठो, आराम से बैठो। छह बंदे बैठना सिर्फ,
हरकतें ना करना।
छह ही है भाई,
हाँ छह ही है भैया।
छह ही है।
बाकी आपकी जूती थोड़ी खराब है लग रही है मेरे को।
जावा पीछे, जावा जावा पीछे।
तीन छह सात, इतने नहीं जा पाएंगे, दूसरी गाड़ी बुक कर लीजिए।
नहीं नहीं बैठ जाओ, नहीं बैठ पाएंगे क्या? मैं जाऊँ फिर
आगे आगे आ जाओ आ जाओ आ जाओ
अरे भैया बस,
आ रहा हूँ, आ जाएंगे ना?
आ जाएंगे
जी नहीं,
अरे पीछे बैठ जाना एक और।
भाजी।
चल हो गया काम चलो।
पीछे दो है हो गया हो गया
चलो यार भैया कोई दिक्कत नहीं, चलते हैं, आपको पता ही है बाकी सारी स्टोरी।
हो गया भैया, इतने छोटे छोटे से तो है।
ओ टी पी बता दीजिए।
O T P eight seven one one, जल्दी उड़ाते ले चलो बस अड्डा।
भैया। मैं तो कहता हूँ सत्तर से नीचे मत लगाना।
सत्तर।
हनुमान गियर ला दो।
एयरप्लेन मोड ला लो मैं।
लोकल हाइट्स जाना है क्या?
रुक जाओ देखते हैं।
तो भाई जो बुकिंग आई थी अभी पश्चिम विहार से पंजाबी बाग के लिए, बहुत ही छोटी ड्यूटी थी, एक पॉइंट तीन किलोमीटर टोटल इसमें मेरी गाड़ी चली और एक सौ इक्यानवे का इसमें बिल ओला से बना है। तो भाई इतनी छोटी ड्यूटी आई है, पंद्रह मिनट में पिकअप भी हो गया और ड्रॉप भी हो गया। दस बज के चालीस मिनट पे बुकिंग आई थी और दस बज के अट्ठावन मिनट पे मैं फ्री भी हो गया ड्रॉप करके। तो भाई उनको ड्रॉप करके मैं आ गया हूँ कीर्ति नगर के आसपास, क्योंकि वहाँ तो भाई क्लब रोड पे बहुत बुरा हाल था, पिकअप एंड ड्रॉप में ही बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता और बुकिंग वहीं से कंफर्म आती। तो भाई इसलिए वहाँ पे डिवाइस बंद करके मैं आ गया हूँ कीर्ति नगर की तरफ। देखते हैं यहाँ से कब तक बुकिंग आएगी। ग्यारह बज के दस मिनट हो गए हैं, और अगली बुकिंग का मैं कर रहा हूँ वेट, किस तरफ की आएगी और कहाँ की आएगी। तो अब मैं प्रेफर करूँगा जिस तरफ मुझे जाना है उसी तरफ की बुकिंग आए और उसी तरफ की बुकिंग मैं लूँगा। अपोजिट साइड में अब नहीं जा पाऊँगा क्योंकि ग्यारह बज के दस मिनट तो हो ही गए हैं, दो घंटे ढाई घंटे बचते हैं सिर्फ, मुझे उधर पहुंचना ही है। तो कोई बुकिंग आती है मैं जिस तरफ मुझे जाना उस तरफ की, तो भाई उसको पिक करके निकलता हूँ सरिता विहार की तरफ। तो भाई बने रहना व्लॉग में लास्ट तक। दो बुकिंग हो चुकी है आज की, तीसरी तो एक ड्यूटी तो अपनी कंफर्म है ही एयरपोर्ट के लिए, बाकी उस बीच में उसके बाद कोई बुकिंग आएगी तो करता रहूंगा अपडेट। और सुबह चलेंगे भाई मथुरा। तो भाई अगली बुकिंग आ गई है मोती नगर से महावीर इनक्लेव। ग्यारह बज के तीस मिनट हो गए हैं और अभी मैं निकल रहा हूँ, पहुँच रहा हूँ पिकअप लोकेशन पे और फिर वहाँ से चलते हैं भाई महावीर इनक्लेव। और अब ये अपनी शायद लास्ट बुकिंग होगी क्योंकि उसके बाद फिर मुझे जाना होगा सीधा अपने बुकिंग के पिकअप लोकेशन पे। तो चलो पहले भाई इनको करते हैं पिकअप और फिर उसके बाद ड्रॉप करने के बाद देखते हैं कितने बजे फ्री हो पाऊंगा इस बुकिंग से, तो आगे फिर करेंगे अपडेट।
वहाँ देख रहे भाई साहब।
वहाँ जगह ही कहाँ है, यहाँ फिर आगे खड़े होना पड़ा है आगे।
चल ठीक ठीक करे, बहुत बढ़िया करे।
मेरा पिन है फोर जीरो टू फाइव।
डॉग बैठे रास्ते पे कुछ।
तो भाई महावीर इनक्लेव की जो बुकिंग आई थी मोती नगर से, उसका ड्रॉप हो गया था बारह बज के दस मिनट। बिल उसमें बना था तीन सौ पैंतालीस रुपये का। ग्यारह किलोमीटर की टोटल राइड थी। और उनको ड्रॉप करने के बाद भाई एक बुकिंग और आई थी नोएडा के लिए, जिस तरह मुझे आना था वहीं के लिए। मगर यार वो नाइजीरियन थे, एक तो फुल शराब पी रखी थी उन्होंने, और बस ऐसे ही मैंने फिर मना ही कर दिया उनको, क्योंकि भाई नाइजीरियन वैसे ही हड़बड़ाहट में रहता है, ऊपर से पैसेंजर भी एक्स्ट्रा, ऊपर से शराब पी रखी, शराब क्या पीते हो तो भाई पता नहीं क्या क्या नशा करते हैं। तो भाई मैंने उनको मना कर दिया। तो उनको मना करने के बाद मैं आ गया हूँ सीधा भाई जो मेरा पिकअप है ढाई बजे का सरिता विहार। अभी टाइम एक बज के पंद्रह मिनट हुए हैं एग्जैक्ट, और बस मैं एक घंटा पहले ही आ गया। जब तक मैं एक घंटा यहाँ सोऊंगा, पैसेंजर जैसे ही कॉल करेंगे भाई अंदर जाके पिकअप करके ड्रॉप कर दूंगा एयरपोर्ट पे। भाई ये आज वही पैसेंजर हैं मेरे जो आपने परसों के व्लॉग में देखा होगा, जो इजराइल से आए थे, उन्हीं का आज ड्रॉप है वापसी एयरपोर्ट पे। तो इनको ड्रॉप करने के बाद टाइम मेरे पास बचेगा ओला चलाने के लिए, अगर चलाऊंगा तो अपडेट करूंगा भाई। और पहले तो ढाई बजने का वेट करते हैं, उसके बाद आगे देखते हैं क्या क्या कार्रवाई होती है।
आ, भैया को छोड़ दिया है, अभी जा रहे हैं इजराइल, फिर आएंगे तो फिर बात होंगी हमारी। अभी सुबह के तीन बज के बीस मिनट पे ड्रॉप कर दिया है भाई को।
Thank you भैया जी।
ठीक है, मिलते हैं फिर भाई कभी।
हाँ जी, हाँ।
तो भाई पैसेंजर का ड्रॉप हो गया था तीन बज के बीस मिनट पे एयरपोर्ट पे। दो बज के छत्तीस मिनट पे हम वहाँ से निकले थे। चालीस मिनट के आसपास हमें वहाँ तक पहुँचने में लगा और सत्ताईस किलोमीटर भाई दूरी थी टोटल। तो भाई उनको सर को कर दिया है ड्रॉप, उनको जाना है इजराइल। अब वो दोबारा आएंगे तो भाई फिर करेंगे कॉल। तो आज को तो भाई अपना तीन ड्यूटी तो मैंने ओला पे किया था और एक ये ड्यूटी, टोटल ये मान के चलो बाईस सौ रुपये के आसपास का मेरा काम हुआ है, जिसमें टोटल मेरा बाईस सौ रुपये के आसपास ये रात में काम हुआ है और पच्चीस सौ रुपये का काम मैंने दिन में किया था। इसमें पाँच सौ और तीन सौ आठ सौ रुपये की मेरी सी एन जी खर्च हो गई। रात में काम हुआ है मेरा बाईस सौ रुपये का, दिन में काम हुआ था मेरा पच्चीस सौ रुपये का। तो टोटल ये काम हुआ है और खर्चा है आठ सौ रुपये का। तो भाई आज के व्लॉग का एंड करने का भी आ गया है टाइम। मैं पहुंच चुका हूं करोलबाग गाड़ी साफ कराने के लिए और उसके बाद भाई सात बजे अपना पिकअप है मोती नगर से वृंदावन के लिए। तो उस बुकिंग का तो भाई अलग से व्लॉग बनाएंगे। तो आज का व्लॉग ये नाइट वाला ख़त्म कर रहा हूँ यहीं पे। तो पूरी उम्मीद है कि भाई आपको पसंद आया होगा वीडियो। और नाइट में भी काम है भाई ओला उबर में, तो कई दो तीन ड्यूटी मैं नहीं कर पाया और करीब एक बजे तक मैं दस साढ़े नौ बजे के बाद बाद तो पहली बुकिंग आई थी और बारह बजे तक ही मैंने काम किया था। तो नाइट में भी काम है भाई, जो भाई रात में गाड़ी चलाने चाहते हो तो रात में भी काम कर सकते हो। तो भाई चलो इस वीडियो का तो कर रहा हूँ यहीं पे एंड, मिलता हूँ भाई कब अगले व्लॉग में। सबको भाई विक्की खत्री की तरफ से राम राम।